दोस्तों headphone का जो सिलसिला हमने शुरू किया था वो जारी है दोस्तों, और यहाँ पर हमने कहाँ से शुरू किया था? HyperX Cloud Stinger Core 2 से, देन हमने JBL Quantum 100 को देखा, उसके बाद Exa E900 Pro, then Steel Series Arctis 1, और आज जो है हम देखेंगे Corsair HS55 Surround को। अब यहाँ पर जो HS55 Corsair की तरफ से आता है, इसके दो वेरिएंट आते हैं, एक स्टीरियो आता है जो थोड़ा सा और बजट रेंज में आता है, और एक आता है सराउंड जो आज हम कर रहे हैं, थोड़ा सा प्राइसियर साइड में आता है, लेकिन हम वो पहले इंडिया का यूट्यूब चैनल है जो इस headphone का रिव्यू करने वाले हैं, तो सिट टाइट। लेकिन दोस्तों इससे पहले कि हम आगे बढ़े, ये जो बड़े बड़े महंगे महंगे headphones है ये हमें Amazon से खुद खरीदना पड़ता है। क्यों खरीदना पड़ता है? क्योंकि आपसे हमारी एक ही उम्मीद है, नीचे जो भरोसे वाला बटन है, जो सब्सक्राइब वाला बटन है, उसे दबाए होंगे और उसका जो भरोसा आपने हम पे दिखाया है उस उम्मीद पे खड़े उतरने के लिए हमें प्रोडक्ट Amazon से मंगाना पड़ता है, ताकि रिव्यू जो हो एकदम बेबाक हो, न्यूट्रल हो, अनबायस्ड हो, और हमारे मेल में जो बड़े बड़े कंपनीज के ल्यूक्रेटिव ऑफर आते हैं उनसे हम दूर भी रह सके। इसलिए बहुत जरूरी है दोस्तों, नीचे जो भरोसे वाला बटन है, सब्सक्राइब वाला बटन है, लाल बटन है, उसे दबाओ, नोटिफिकेशन को ऑल पे करो। एंड that's being said, चलिए आज बात करते हैं Corsair HS55 Surround की बात TECH BOX HINDI के साथ। सो, भाई लोग, ऐसा कुछ आपको बॉक्स पैकेजिंग देखने को मिलेगा जब आपके हाथ में ये बॉक्स पैकेजिंग आएगा। यहाँ पे येलो एंड ब्लैक कलर में ओवरऑल थीम आपको देखने को मिलेगा, ग्राफिकल डिपिक्शन आपको सामने देखने को मिलेगा। यहाँ पे मॉडल नंबर आपको देखने को मिलेगा H S double five surround लिखा हुआ। अब यहाँ पे ये ध्यान रखना है कि ये सराउंड वाला है, एक इसका दूसरा भी वर्जन आता है H S double five stereo, थोड़ा सा बजट ओरिएंटेड जो है headphone है वो हो जाता है। बहरहाल अगर साइड में देखा जाए तो यहाँ पे भी छोटे छोटे जो इसके स्पेसिफिकेशन है वो बताए गए हैं, और पीछे भी आपको जो है स्पेसिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। चलिए बॉक्स को खोलते हैं। वैसे बॉक्स की ये जो हालत है, ये जो फेस्टिव सीजन में सेल के समय जो आया है उस वक्त का हालत है, तो ये तो आप समझ ही सकते हो कि सेल के वक्त क्या ज्यादा रश होता है, तो इसीलिए जो है बॉक्स यहाँ पे बहुत ज्यादा टीयर एंड वियर आपको देखने को मिलेगा। बॉक्स खोल लेते हैं। तो जैसे कि देख सकते हो बॉक्स पूरा खाली हो चुका है और हमारे पास जो है अभी काफी सारे डॉक्यूमेंटेशन सामने आ चुका है। सबसे पहले यहाँ पे जो है एक छोटा सा क्विक स्टार्ट गाइड देखने को मिल जाएगा, पिक्टोरियल वगैरह है, मैंड्रिन और इंग्लिश दोनों भाषाओं में आपको देखने को मिल जाएगा। साथ ही यहाँ पे सेफ्टी इन्फॉर्मेशन वगैरह देखने को मिल जाता है, और साथ ही क्या मिलता है हमें यहाँ पे, यहाँ पे मिलता है वारंटी गाइड कि क्या क्या सिचुएशन है जिसमें वारंटी नहीं होगा क्लेम, ये सारी चीजें यहाँ पे रख देते हैं साइड में। बाकी यहाँ पे छोटे छोटे अटैचमेंट देख लेते हैं क्या क्या आ जाता है। सबसे पहले सबसे इंटरेस्टिंग चीज, ये एक ऐसा एडेप्टर है कॉर्सेर की तरफ से जहाँ पे सामने आपको मेल यूएसबी और पीछे जो है फीमेल ऑक्स का पोर्ट देखने को मिलेगा। ये एडेप्टर जो है इनबिल्ट जो सराउंड साउंड है वो आपको चालू कर देगा। जो डॉल्बी वाला एक्सपीरियंस है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। सिर्फ इस एडेप्टर के लगाने से ही वो जो है चालू हो जाएगा, किसी एक्स्ट्रा सॉफ्टवेयर की जरूरत नहीं पड़ेगी। रखते हैं इसको साइड में और देख लेते हैं क्या क्या चीजें मिल जाता है। यहाँ पे एक सिलिकॉन जेल देखने को मिल जाता है और साथ ही यहाँ पे देखने को मिल जाता है फाइनली हमारा headphone. सो, हमने पॉलीथीन से headphone को जो है अलग कर लिया है। अब headphone जो है आपको कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस काफी प्रीमियम लग रहा है। इसको हल्के से निकाला जाए और here it is. तो ओवरऑल बहुत अच्छा कंस्ट्रक्शन लग रहा है, स्पेशली यहाँ पे जो कुशन है काफी अच्छे लग रहे हैं, बहुत बढ़िया इन हैंड फील आ रहा है, बहुत ही प्रीमियम इन हैंड फील आ रहा है। इतने बढ़िया headphone का ऐसे रिव्यू करते हुए मजा नहीं आएगा। अच्छे अच्छे बी रोल शॉट्स वाला रिव्यू चलिए शुरू करते हैं। अब बात करेंगे किसकी, बिल्ड क्वालिटी की बात करेंगे। अगर इसी वक्त ये headphone उठाकर आपके हाथ में मैं रख दूं तो आपको क्या फील वगैरह होगा, या आपके सेटअप में जोड़ दूं तो क्या एस्थेटिक्स क्या लुक्स वगैरह आएंगे, उसकी बात करते हैं। यहाँ पे ओवरऑल जो प्लास्टिक यूज किया गया है बहुत ही उम्दा यूज किया गया है और वो ऑब्वियस भी है। एक तो ब्रांड देख लो, दूसरा इसका बजट देख लो। ओवरऑल यहाँ पे अगर कलर की बात करें तो headphone काफी सारे चॉइसेस के साथ आता है, व्हाइट के साथ आता है, ब्लैक के साथ आता है और यहाँ पर जो कॉर्सेयर का लोगो है इस वाले headphone में अनफॉर्चुनेटली ग्लो नहीं करता है, लेकिन दिखता बहुत खूबसूरत है। और साथ ही अगर वेट टू बॉडी रेशियो की बात कर ले, 250 ग्राम के आसपास यहाँ पे वेट इसका बैठता है। सबसे अच्छी बात इस headphone का जो ईयर कप है, जो हेडबैंड के ऊपर कुशन है, वो आपको मेमोरी फोम देखने को मिलता है। अल्ट्रा सॉफ्ट है, आपके कानों में एक बार बैठने के बाद आपको समझ में ही नहीं आएगा कि आप headphone पहने हुए हो। और इसके पीछे एक रीजन और भी है दोस्तों, वो है इसका एर्गोनॉमिक स्ट्रक्चर। चाहे जैसा भी आपका स्कल का स्ट्रक्चर हो या फिर कैसा भी आपके कान का साइज हो, ये अच्छे से ढक लेगा। और इसका वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल जो अलाइनमेंट है काफी अच्छा है। फर्स्ट फिटिंग में ही जो है ये headphone आपके कानों के ऊपर एकदम ऐसे बैठेगा जैसे सालों से आप कोई headphone इसको यूज कर रहे हो। ये इसका सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है। साथ ही यहाँ पर जो हेडबैंड का एक्सटेंडर है वो मेटल का आपको देखने को मिलता है, तो ड्यूरेबिलिटी में नो डाउट कोई दिक्कत यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलेगी। साथ ही अगर बात करें इस headphone के ओवरऑल स्विच के कॉन्फ़िगरेशन की, तो आपको headphone में बहुत ही एक्सेसिबल जगह पे वॉल्यूम रॉकर देखने को मिलता है और बाकी कोई बटन आपको देखने को नहीं मिलता है। क्यों नहीं मिलता है? क्योंकि microphone itself is a switch. यहाँ पे माइक्रोफोन जैसे ही आप नीचे की तरफ रिट्रैक्ट करोगे तो ये जो माइक्रोफोन है ऑन हो जाएगा, ऊपर उठाओगे तो ऑफ हो जाएगा। That simple is this. और साथ ही जो है यहाँ पे headphone का माइक्रोफोन जो है वो आपको काफी अच्छे ढंग से जो है मुड़ जाता है, आपके लिप्स के करीब तक आ जाएगा। ये बहुत जरूरी है इस headphone में होना, क्योंकि यहाँ पे जो headphone का माइक्रोफोन है वो ओमनी डायरेक्शनल देखने को मिलता है, जो कि अगेन बहुत अच्छी बात नहीं है, क्योंकि मुझे यहाँ पे बाई डायरेक्शनल डायनेमिक माइक्रोफोन होता तो बेहतर मुझे रिजल्ट मिलता है, ऐसा मुझे लगता है।
तो भाई लोग कुछ आपको ऐसा सा साउंड रिकॉर्ड होगा। यहाँ पे जो वेवलेंथ बन रहा है वो भी काफी अच्छा बन रहा है, मॉडरेट बन रहा है, ना ही बहुत ज्यादा है ना ही बहुत कम है। ऐसे वेवलेंथ के साथ अच्छी बात ये होती है कि इसमें पोस्ट प्रोसेसिंग की बहुत अच्छी गुंजाइश रहती है। ओमनी डायरेक्शनल माइक है तो आपको जो साउंड आ रहा है वो अभी इस वक्त जो भी आप सुन रहे हो वो रॉ है, और अब आप सुनोगे आफ्टर पोस्ट प्रोसेस। सो, ऐसा कुछ आपको जो है साउंड यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा और ये जो साउंड है ये काफी अच्छा है considering it's a omni directional microphone. और यही रीजन है कि डिस्कॉर्ड ने इसे सर्टिफाई भी किया है और मेरे बहुत सारे भाई लोग जो ऑलरेडी इस इंडस्ट्री में हैं, जो स्ट्रीमिंग वगैरह कर रहे हैं, वो इस headphone को इसीलिए जो है इतना ज्यादा पसंद करते हैं।
अच्छा, headphone का जो केबल है वो आपको पीवीसी केबल देखने को मिलता है, 1.8 मीटर का मिलता है। अब बात करेंगे किसकी, one of the most important aspect यानी कि इसके फीचर्स की। कल हमने जो रिव्यू किया था स्टील सीरीज आर्कटिक्स 1 का, उसके मुकाबले क्या ये ठहरता है या नहीं ठहरता है, उसकी बात यहीं से साफ हो जाएगी। सबसे पहले बात करेंगे क्या ड्राइवर्स देखने को मिलता है। वहां पे आपको 40 mm के नियोडाइमियम ड्राइवर देखने को मिल रहा था, यहाँ आपको 50 mm के नियोडाइमियम ड्राइवर देखने को मिलता है, अच्छे कैलिबर वाले देखने को मिलता है। साथ ही यहाँ पे जो माइक्रोफोन है वो थोड़ा सा मुझे अनसेटिस्फैक्ट्री लगा, क्योंकि यहाँ पे जो है डायनेमिक माइक्रोफोन की जगह पे ओमनी डायरेक्शनल माइक्रोफोन यूज किया गया है। हालांकि ये वाला जो headphone है ये भी जो है डिस्कॉर्ड की तरफ से सर्टिफाइड एक streaming headphone है। आपको यहाँ पे जो एक एक्स्ट्रा चीज देखने को मिलता है जो इसका यूएसपी है वो है इसके साथ जो एडेप्टर आता है। अब जो एडेप्टर आता है उसमें यूएसबी एक तरफ मेल है, दूसरी तरफ ऑक्स का फीमेल देखने को मिल जाता है। इसको अगर लगा देंगे एक जंक्शन तैयार होगा और इस जंक्शन के थ्रू आप जो है डॉल्बी एटमॉस का मजा ले पाएंगे। ये बहुत बड़ी बात है। इस रेंज के अंदर headphone में जो डॉल्बी एटमॉस है काफी अच्छा मल्टीमीडिया कंजप्शन के समय तो काम करता ही है, गेमिंग के दौरान भी बहुत अच्छा यहाँ पे परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलेगा। और स्टीरियोफोनिक अगर आपको यूज करना है, दो ही चैनल यूज करने हैं, तो वो भी जो है एडेप्टर के साथ या बिना एडेप्टर के भी जो है यहाँ पे आप यूज कर पाओगे। यहाँ पे आपको एक डेडिकेटेड सॉफ्टवेयर भी देखने को मिलता है, आईक्यू का सॉफ्टवेयर आप सभी जानते होंगे, कॉर्सियर का सॉफ्टवेयर है, बहुत ही पॉलिश्ड है, कैलिब्रेटेड है। और साथ ही ये जो सॉफ्टवेयर है आप जब इंस्टॉल करोगे कोई भी एंटीवायरस जो है इसे रोकेगा नहीं। सबसे अच्छी बात सॉफ्टवेयर का जो यूजर इंटरफेस है बहुत ही स्मूथ है, बहुत ही यूजर फ्रेंडली है। और यहाँ पे आप क्या क्या देख पाओगे, क्या क्या टॉगल कर पाओगे। एक तो सबसे पहले यहाँ पे आपको प्रोफाइल्स काफी सारे देखने को मिल जाएगा, जहां आप कस्टम प्रीसेट्स भी तैयार कर सकते हो। और साथ ही क्या आपको यहाँ पे जो माइक्रोफोन का ऑडियो के अलग अलग लेवल्स है उसको आप टॉगल कर सकते हो। और साथ ही यहाँ पे डॉल्बी आपको लेना है या स्टीरियो लेना है उसको टॉगल करने का जुगाड़ भी जो है इस सॉफ्टवेयर के अंदर आपको देखने को मिल जाता है। हर बार सॉफ्टवेयर में जाने के लिए छोटे छोटे ट्विक्स करने के लिए आपको जरूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन हाँ अगर आप पर्पसली किसी गेम में हो और उससे आपको मल्टीमीडिया में स्विच करना है तो यहाँ पे आपको सॉफ्टवेयर की जरूरत पड़ सकती है। अब बात करेंगे किसके रियल वर्ल्ड एक्सपीरियंस का, क्या साउंड सिग्नेचर कॉर्सियर यहाँ फॉलो कर रहा है उसके बारे में बात करेंगे। देखिए यहाँ पे जो साउंड सिग्नेचर इनका देखने को मिलता है वो तकरीबन तकरीबन सेम टू सेम है जो हमें आर्कटिक्स वन में स्टील सीरीज का देखने को मिला था। यानी कि आपके जो बेस है, जो लोअर नोट्स है वो आपको थोड़ा सा हल्का सा एलिवेटेड देखने को मिलेगा, मिड्स जो है वो आपको नॉर्मल बैलेंस देखने को मिलेगा और जो हाई नोट्स है वो काफी ज्यादा बूस्टेड आपको देखने को मिलेगा। Corsair HS55 surround में जब आप डॉल्बी को एक्टिवेट करते हो तो यहाँ पे ये तीनों नोट्स जो है काफी ज्यादा बूस्टेड हो जाता है। फायदा इससे क्या होता है? फायदा है जैसे कि अगर सामने से बुलेट आ रहा है और आप डॉज करते हो, जो एक विस्लिंग साउंड है उसका मिलना, या फिर जो गियर शिफ्ट कर रहे हो गाड़ी के अंदर उसका मेटलिक क्रैंक का आवाज का आना, या बोन क्रैक होना, ये जो छोटी छोटी माइन्यूट डिटेल्स है जो दूसरे headphone में कवर नहीं होती वो चीजें जो है सेम इसमें भी कवर हो जाती है जैसे आर्कटिक्स वन में कवर होती थी। लेकिन इसके ऊपर अगर आप डॉल्बी एटमॉस अगर एक्टिवेट कर देते हो तो उसके बाद जो एम्बियंस का साउंड है वो और बेहतर और इंटुएटिव और ज्यादा इंटरेक्टिव आपको लगने लगता है। तो ये जो चीज है ये डेफिनेटली कॉर्सियर के लिए एक बड़ा यूएसपी पॉइंट बन रहा है और ये ओवरऑल आपके गेमिंग एक्सपीरियंस हो या फिर आपका मल्टीमीडिया कंजम्पशन हो, आपको एक लेवल अप जरूर करा देगा। अच्छा, बात कर लेते हैं अब इस headphone के कंपैटिबिलिटी। क्या ये जो headphone है H S fifty five Surround ये क्या सिर्फ पीसी लैपटॉप के साथ कंपेटेबल है? नहीं, ऐसा नहीं है। ये मोबाइल के साथ भी कंपेटेबल है, आईफोन के साथ भी कंपेटेबल है, मैक के साथ भी कंपेटेबल है और साथ ही निंटेंडो स्विच के साथ कंपेटेबल है। और किसके साथ कंपेटेबल है? PS4, PS5, Xbox One X और S, ये सारी जो चीजें हैं, जितने भी बड़े प्लेटफॉर्म है, इन सब के साथ जो है ये कंपेटेबल है। और कंपेटेबिलिटी सिर्फ headphone के मामले में ही सीमित नहीं है, बल्कि यहाँ पे जो माइक्रोफोन की बात हो रही है या साथ ही उसके साथ आने वाले एडेप्टर की बात हो रही है, सारी चीजें जो है आपके अलग अलग प्लेटफॉर्म में अलग अलग तरीके से काम करता है और बेहतरीन ढंग से काम करता है। ओवरऑल दोस्तों अब किसकी बारी है? अब बारी है दोस्तों ये डायरी दूर रखने की। आपने जो नीचे भरोसा दिखाया है सब्सक्राइब वाला बटन दबाकर हमारे कंधों पे जो कर्ज डाला है उसे उतारने की बारी है। देखो इस headphone का अभी जो प्राइस है वो six thousand one hundred eighty five rupees है, जो सराउंड के लिए आता है। स्टीरियो वाले का प्राइस इससे थोड़ा सा कम है, four thousand four hundred and forty two to be precise. जब रिकॉर्ड हो रहा है उस समय की बात कर रहा हूँ। अब अगर देखा जाए उसी प्राइस के हिसाब से 6000 के आसपास के हिसाब से, तो डेफिनेटली ये जो headphone है आपके स्टील सीरीज के आर्कटिक्स वन से थोड़ा सा कम प्राइस में आता है और परफॉर्मेंस लगभग लगभग सेम निकाल के देता है। और कंपनी का स्मार्ट मूव तब समझ में आता है जब हमें यहाँ पे डॉल्बी एक्टिवेट करते हैं। ये जो है स्टील सीरीज के आर्कटिक्स वन को भी पार कर जाता है, सरपास कर जाता है। तो इस हिसाब से अगर देखा जाए ये headphone जो है डेफिनेटली लेने लायक है। कहां से लोगे? हर तरह का लिंक, चाहे वो कंपनी के ऑफिशियल वेबसाइट का हो या फिर Amazon का हो, आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। एक बार आपने खरीद लिया, अपने सेटअप में जोड़ लिया, तो अगला काम क्या करना है, मुझे मेरे Instagram handle at the rate TechBox Hindi official पे जरूर अपने नए सेटअप का पिक भेजो। हो सकता है अगली कॉन्टेस्ट में आप बन जाओ एक फ्री डोमिनोज पिज्जा के वाउचर का हकदार।